नमोरमा विध्यार्तियों, संस्कत्विशे की कक्षा आठ में TSN Online क्लास पर आप सभी का स्वागत है विध्यार्तियों प्रीवेस वीडियों में हमने रुची रात रतियों भाग है जो आप लोगों की संस्कत्विशे की पार्ट्या पुस्ता के बच्चो उसका जो चैप्टर 12 है कहा रक्षती कहा रक्षित है इस पार्ट का बच्चो हमने कुछ भाग हिंदी अनुवात कर रहे जो लास्ट सेट प्रिग्राफ में विनै जो बोल रहा है और यह जो पिच्चर बनी है बच्चो वी देहें एक महिला अपने घर की कॉर्ण के देखो आकर के उपर से क्या करी यह डसमीन से कंचरा बाहर सडक पर वैक्दी दिखा ही दिखाई रही है और बच्चे अपने कच्रा ना आ जाए ठीक ना बच्चो तो यह गलत बात है वैसे भी सीखने राइक बात है कि हमको अमिश्य कच्रा घर में तो हम इधर उदर नहीं फैलाते हैं हमरा सारा किस्टा अम दस्बीन में घर को साथ सुत्रा रखते हैं लेकिन फिर अपना घर तो वह साफ करें लेकिन के साथ सड़क को वह अन्वार्मेंट को वह गणदा कर रही है ठीक ना तो हमको नहीं करना चाहिए कर र कंदा नाचाहिए यहां-धहन नहीं करना चाहिए ठीक ना तो हम पड़ रहे थे वचल विनnai जबद बोल रहा है पश्या पश्या ऊपर इतन है इदानिम अपी अवाक्राए मार्गे शिप्यते। अभी भी अवतरा है वो मार्ग रस्ते में सड़क पर क्या है पहका है ता प्रेक को版 सप्यते तोलगा कराए गंज़क है Achoo यह महोधियां aahooye meansU國 contract द QUESTION कहा कमार्ग कए Sou長 crystal स्मय की दिश्लिन quarter ofEEP पर क्या करो क्रुपा करते ही दूर यह सर्वत्त है यह साइभ में नियुक्र गार्व शोहएं क्रत्यलD आपके द्वारा युद और आपको दी गलत करें वो कहना चाने हैं बच्चे इस तरह से ठीक है न तो रोजलीन वापस क्या बोल रही है रोजलीन बोल रही है जो महिला है उनका नाम है रोजलीन रोजलीन बोल रही है आम पोत्र हाँ पोत्र सर्वता सत्यम वदसी बिल्कुल ही सत्य बोल रहे हो सही ब शमा कीजिए इदानिन मेवा गच्छा में अब मैं समझ पा रही हूं ब्रेकेट में क्या लिखा है रोजलीन आगत्ये बालाई साकम स्वाक शिप्तम अवकरम मारगे विकिर्णम अन्य अवकरम चाह पी संग्रहिये अवकर कंडोले पात्यती रोजलीन आगत्ये रोजलीन आकर करके वापस रोजलीन अपने कर से बाहर आई है और बालाई साकम जो बच्चे थे उनके साथ में स्वाक शिप्तम अवकरम अपने द्वारा भेग फैके वे कचरे को मारग में जो उसने कच्रा फैका था उसको और विकिर्णम और अन्य जो कच्रा फैला हुआ था उसको भी चाप यानि उसको भी संग्रहिये इकत्रित करके वो अवपर कंडोले जो कुड़ेदान है डर्समीन है उसमें वो पात्यती फैक्ती है टन्धपेज टूरिंस पेज नंबर 87 पर बालाहा जो बच्चे हैं आपस में क्या बोल रहे हैं एव यानि ही इसी प्रकार की जाग रुपता से ही प्रधान मंत्री महोद्यानाम प्रधान मंत्री महोद्य का सचता अभियानम पी सचता अभियान भी क्या गतिम प्राफ्षिती गति को प्राप्त कर पाएगा विनाय है जो विनाय क्या बोल रहा है पहले पिच्चर देख लीजे बच्चो ये जो गाएं दिख रही हैं में दो गाएं दिख रही है और जो कच्रा फैला हुआ है उसमें से वह खा रही पी रही है कच्रा खा रही है कच्रे में से वापस खाने के पदार्च होते हैं जो बहुत से लोग होते हैं वह सड़क पर ऐसे ही प्लास्टिक के थेली सही थी सामान फैक द इंपने में जाया सिपने होगा इस लिए कह भूख जो अंदर की जाती हैं अबाले जाती है ञेमिज नहीं करती है थीक है अब और लुख है कि यहीं हो रहा है जेशा सिफ्टे में उधे खाने जिए वहले का जो फे जुढते वह भाघा हो जाती है तो बुखिटी है को साथ में खाते खाते वह जो ठेलिया हैं वहनके पेड़ में जा रहिए ठीक है ना बचो तो यह विनय क्या बोल रहा है वह देखे पशे पशे तत्र धेनु शाक फलाना मावरण ही सहा प्लास्टिक सुथम अपट ऐह देखो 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 तत्र वहां देखो धेनु जो गा खा देती खा रही हैं यता कतनुद निवाहाल एशा यता कतन जैसे तयसे उसको क्या करना चाहिए रोकना चाहिए एसा किस ने बुला विनय ने बुला में ब्रैकेट में जबुके लिए बिर दचाना पेड़े आप सें इस ने वारा था उसे उन्होंने कुछ केले लिए और आवाज लगाई गायों बुलाते हूँ उन्होंने केले चील हुम को उनको छाटी कैले क्लर्द में डाला क्या म को बचोर में लिखा है तो परते हैं कि मार जाखिव प्रॅल कट台ा Allen काहले को 17-15 बेचने वाला था उसको देख करके बाला जो बच्छे थे उन्होंने उससे कड़ली फलानी कृत्वा जो केले के फला केले खरीद करके उन्होंने देनमाव एंती बोजे अंती चे जो गाय को आवाज लगा कर उसको खिलाए भूजन करवाया मतलब उनको केले खिलाएं गायों को मार्गात प्लास्टिक सुतानी चाप सर्य और मार्ग में रास्ते में जो भी प्लास्टिक थेलियां आरी जो अप सर्यानी की फैली भी थी पिही ते अवकर कंडोलिक शिपनती धके वी जो कूड़े दान में धकन वाला ज पर्मिंदर है जो पर्मिंदर है वो क्या बोलता वापस प्लास्टिक स्य म्रतिकायाम लया भावात अस्मा कम पर्यावनस्य क्रते महती क्षती भावती प्लास्टिक स्य म्रतिकायाम लया भावत यानि कि जो प्लास्टिक है प्लास्टिक के मिट्टी में छिप जाने के कारण ह्मारे पर्यावन्स के लिए बहुत ही खती है क्योंकि प्रास्टिक होती बच्चों वह डेमेज नहीं होती है थीकर न तुल, मिट्टी में चिप जाएगी मिट्टी में चिप जाने से वह डेमेज न रहती है हमारा environment भी क्या होता है वो उसके लिए बहुत ये नुक्सान दैख है। लोग अधुना तत स्थाने और आज ये समय में तत स्थाने इन सबके स्थान पर प्लास्टिक निर्मित वस्तुई क्या करते हैं। वेभव क्या बोल रहा है आम हां घटी पट्टी का अन्यानी बहु विधानी पात्राणी कलमित्यादीनी सर्वानी तो प्लास्टिक निर्मितानी भवन्ती वेभव क्या बोल रहा है कि आम हां घटी पट्टी का अन्यानी बहु विधानी पत्राणी यहां घडी के पट्टे य और बहुत सारे पात frame पॉर्ट्स सभी और बहुत कुछ भी सभी प्लास्टिक से ही निर्मिद होते ह। जोंसेस Mom & असमवी पित्र हो शीखषिकाणा है ॷायोगेन प्लास्टिक से विविद पक्शा विचार्णिया जो से बोल रहा है कि आम हाँ, असमा भी पित्रोग, शिक्षक आनाम सहयोगेन, हाँ हमें भी पिता से तथा शिक्षकों के सहयोगेन, सहयोग से, प्लास्टिक के जो विविद पक्षा, उस पर हमको विचार करना चाहिए, विचार निया है ये, परियावरेन, परियावरनेन, स पशव अपी रख्षन या यह परियावन के साथ जो पशु है उनकी चाहिए उनकी भी हमको रख्षा करनी चाहिए जो जो फॉलक्षो कि घायम के यह दॉक्त के लालश में जा जाते हैं तो जानी पशव की आपलास्टिक के लिए आंपको सोचना चाहिए और हमारे परियावरण के लिए भी हमको सोचना चाहिए यह प्लास्टिक क्या है नुक्सान दयक है ब्रैकिट में दिखते क्या लिखा है एवम एवा आलपंतह सर्वे नदी तीरम प्राप्ता और इस प्रकार से आपस में बाचित करते करते हैं सभी यानि कि व वे वह क्या करते हैं गायन करते हैं और गाते हैं क्या गाते हैं उन्होंने श्लोग गाया है देखिए बच्चों बच्चे आराम से नदी के दर पर पहुंच गये हैं गर्मी से परेशान होते हुए रास्ते में चलते हुए परियावरण के विशे में विचा करते हुए चलत बच्चे बोल रहे हैं कि सखे मित्र अच्छे परियावरण से ही जगत यानि जो संसार है वो संसार की अच्छी स्थिति क्या है और संसार में उत्वन लोगों का जन्म संभावब हो सकता है यानि कि हमारा पर्यावरण बहुत अच्छा होगा, तभी आगे भी मनुश्य को जन्म अच्छा संभव हो सकता है, सर्वे सभी आपस में अतीव आनंद प्रदोयम जल विहार है, यह जो जल विहार है वो बहुत ही आनंद प्रदान करने वाला है, इस प्रकार से बोलते हैं, ठीक है बचो, तो बचो आज क ही कक्षा में हमने परियावन से संबंदे जो हमारा पावड था अवर्णेस कर जो आज की कख्षा में बच्चो इतना ही और जो शिक्षा हमको ग्रहन करनी है कि प्लास्स्टिक की वस्तोग का हमको कम प्रयोग करना है और हमोंको हमारे परियावन की रक्षा के बारे में हमें सोचना है अधिक से अधिक हमको पेड लगाने हैं ये सब हमने सीखा बच्चो आप लोग इस शिक्षा को अपने जिवन में अमल करें बच्चो आज के कक्षा में बच्चो इतना ही अगली कक्षा में हम इस पार्ट की जो अभ्यास प्रश्न है उनको हल करेंगे उनको समझेंगे तके लिये शुबं मंगलम।